नमस्ते मैं पिक्रम अधिगाजी तपाई हरूराई मेरो यूट्युब चैनल अत्रिस जर्ट कमात स्वाधत करना चाहाँचू यो और प्रग्राम सम्ण सम्बन्दीट दोसरो वीडियो टूटोरियल हो यस बीडियो टुटोरियल मा म तपाय हरुलाई सर्व प्रथम आर इस्टुडियो को इंटरफेस को बारेमा सिखाऊनेशु। तेश पस्टाथ फंक्षन के हो रफंक्षन ले कसरी काम गर्ष भन्नेकुरा चर्चा गर्णेशु। अणि तपाय ले कैम गर्णें फोल्डरें। अथवा ओर्किंग डाइरेक्ट्री कछारी सेटप गर्ने। र तपाय ले कुण और्किंग डाइरेक्ट्री मा काम गर्णे रप्रुभाई को चा त्यो किसरी पत्तालागॆउने त्यों प्रयापनी शिặकाउनेशु। यो RStudio को इंटरफेस हो, यहां तपाय हो ले सबाई भन्दा माथी Files, Edit, Code, View जस्ता अप्चन जरू तेखना हो छो, रो त्यों भन्दा तल, Console को प्लेन देखिना हो जो यो ठूलो प्लेन, Console को हो, यो ठाहुमा तपायले के गर्ने भनेर कमार्ड दिनो हो छो, रो यो Console ले तो क कमार्ण लाए Execute गरेरा Result तपायलाए दिन छो, वहान मा वान जोर्ण नको लाइबी कमार्ड दे एसले दुई भनेरा आउटपुट दियो, तपायले दिनो भएको कमार्ड को प्रोसेसिंग भएरा दिसको आउटपुट आउने काम हो छो, इसके साइड मा, Environment History Connection Tutorial को प्ले आउट गरेका डेटासेट हरू, बनाएका Vectors अथवा लिस्ट, Tables हरू यो इन्मार्मेंट मा बस चल, तपायले कोंसोल मा रन गरेको कमार्ड हरू, हिस्ट्री मा मसे कोण चल, तपायले आर इस्टुडियो लाइब बिविद्न डेटाबेस हरू समा कनेक्शन करना का लागी यो कनेक्शन वाला प्लेन प्रहे करना सकना हरू, आर इस्टुडियो ला आर प्रोग्रामिंग, स्टेप बाइस्टेप सिखन का लागी टुटोरियल पनी एई प्लेन मा रहे को हूंसो, रहो इन्मार्मेंट हिस्ट्री को यो प्लेन मन्दा तौल पर्टी, फायल, प्लोट, प्लेकेज, हेल्प, भीवर र्प्रेजंटेशन को पैनल हुंचो, फायल्स, तपायेको व्रिकिंग स्पेश वित्र रहे का फायल्स डुकुमेंज हरू यो ठावा मा डिस्प्ले हुंचो, तपाये बनावाण वहे को ग्राफ्स, डिफ्रेंट चार्ट्स हरू यो ठावा मा इस्ताल गरनों खाईको बिभीनना पैकेज़े जहुनको लिस्ट तापाईली यहां देखना सकने हो छो र प्रोग्राम स्टार्ट हुनु घंदा आपागाडी नहीं तो पैकेज़े जहुन बाइडिफर्ट रन पुनका लागी तो पाईली यहां टिकमार्ख लगाउना सकने ह यो टिकमाक लगाऊनों भयोग हने त्यो लाइब्रेरी हरू अटेच हुन छा रू तापाइले त्यो लाइब्रेरी वित्त्रावको फंक्शनालिटीज हरू प्रयागानों सक्ने छा त्यो ले। पाइले कोंश। आर्ड माँ हेल्प शिख गरनों भयो गने त्यो लू हेल्प चाए त्यो ये तापाती हो ये हल्प ब्लेन मा देखना सक्ने छू छा तपाइले जेनरेट करनों भाएको, टेबल्स, प्रेजेंटेशन ज़रू छाई, यो ठाउमा विजुलाइज करनों सकते हुँचा। SPSS मा SPVE फाइल हुँचा। स्टेटा मा डू फाइल हुँचा। सब्सक्राइब निष्टाइब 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 न फॉंक्शनालिटीज हरू छान। यो टुटोरियल को प्रोग्रेश संगे हाभी डिफेंट फॉंक्शनालिटीज हरू लाइप प्रयक्ट गर दे जाने छो। तपाई यो आई Studio B interface को विजुलाजेशन लाइ परिवर्तन गर शाक्या छान। तपाई टूल्स ना जान। तपाई टूल्स ना जान। तपाई ग्लोबल ऑप्शन ना जान। तपाई ले एपरेंस बने अप्शन देखनाच। अपैंस भिड्रा तपाई यो जूम गरूश अपन। बढ़ शाक्या लेस्ट टूल्स पूल्स ना जान। इखन दूख सा लिजुलाजेशन ना तपाई लेए कंषे बने टूल्स वाइली ना जान। वाइली आ टूलाइ करिशट अभरो टूल साली परिवर्तन गरीश अईले हाम्रो प्लेन लेयाउट हेरने होने फर्स्ट मा आर स्क्रिप्ट सा तेसपरसी कॉंसोल सा अनित्यों वन्दा एता पटी इंवारोमेंट रो फाइल्स प्लाट होने को सेक्शन पैनल होने यो पेन लेयाउट मा जानू भाय मने तपाईले कुन ठाउमा कुन पेन लाए राखने फर्ने रा सेटप गरो शत्यों छा एदी तपाईले योठ हमा कॉंसोल राखनो भाय मने माथी कॉंसोल बस्ता तला पटी शोर्स बस्ता अथ्वा आर स्क्रिप्ट हरू क्वार्टू डॉक्मेंट हरू उपनो डाहेन तला बस्ता अपलाई गोरोम ओके अले आर स्क् प्रिट माथीने भाय को सहजुन चा ते भायरा महजे माथीने राख्षू अपलाई ओके अगिनो को भन्दा अईले प्रिथक देख्येगो छा महीले प्रहेकरी रहेको आरको भर्जन 5.2.2 हो इसको स्पेसिफिक नाम जै इनोसेंट अन ट्रॉस्टिं रहेको छा रही हो जै 2022-10.31 मां रिलीज बाहेको थियो तपाईले एदी आर सप्टोर लाए प्रहेक कर्णों भायको छा आपनों एनलाईसिस मा वने इसलाइ साइटेशन गर्णों नविश्चिन वहला साइटेशन इसको साइटेशन भने को पत्ता लोगोलर कलागी हमिले उना फंक्शन पर गर्णों जो साइटेशन फॉरड़ बाई उपन ग्लोस ब्राकेट इसलाइ साइट गर्ने रिफ्रेंस भने को यह हो आर मां एधी तपाईले कताई ब्रस देखनों माया भने ब्रस ले साइटेशन इसलाइट कलिक गरे खनऊल त्यारे आले इनमंःमेट को आकी यहां इनमंःमेंटको छुट्टे ब्रस साइटेशन आले इसलाइट क्लिकंग जोले इनमंःम्मेट क्लियर GR आले जेन्राट घंडेट को table, charts आले लाई चुट्टे था रस्त को इन्ना चा यहां क्लिक करना त्यों प्लोर सरू र टेबल सरू लाए क्लियर करना सकूँचा अब फंक्षन को बारे मां केक गुरायरू बुझोवाईगा हामिले एनलाइसिस को क्रम बार डिफेंट फंक्षन चरू प्रयक करशम फंक्षन नभुजी करना हामिले एनलाइसिस को क्याम भरू करना इंतमें अफ्ठेर होँचा फंक्षन बनेको के होता फंक्षन बनेको यह उड़ा इस्तो टूल, मश्न, पतवाय उड़ा इस्तो चीजो जस्तले इन्पूर्ट प्रयक करशा रते स्लाइब प्रोसेसिंग गरशा र इस्तो बड़ा आउटपूट ने खालशा फंक्षन को लागी सदेई इन्पूर्ट चाहिएंच र तो फंक्षन बित्र के गरने भन्ने इंस्त्रक्शन अरू उन्छा फंक्षन ले इन्पूर्ट लिन्च रते लाइ इन्स्त्रक्शन पा आधार मा प्रोसेसिंग गरशा र आउटपूट लिन्च पिच्चा बनोड़ा का लागी कुकीन भन्ने फंक्षन मायो रते स्मा फ्लोर ओनियन शाल्ट एग हरू इसको इन्पूर्ट्स मायो यो फंक्ष इस फौलवा इस्मल ओपन ख्लोस ब्राकेट इसाइड गर्ण्ट गर्ण्ट वी अड्यूड्यू इसको इन्पूर्ट्स पार्ट्स मायो जा इसको रूदार आपर लाइदां वी एक्षन अचाईडी वेला फंक्षन को नाम विसे c-i-t-a-t-i-o-n citation function is always followed by open close bracket citation function को लाइगी नहीं पनी इंपूट सरू चाहिना की नहीं हमिले आर प्रोग्रम लाइग को सरी site करने है और यहां कमांड दी रहेगा सो यह फॉंक्शन लाइ राँ गरना का लाइगी यह लाइग सेले करने रह control रह इंटर की थीचले अथवा यहांनेरी run button च यह run button लाइग क्लिक करनो भाएगानी यह citation बन्य फॉंक्शन ले तपाय हम लाइ आर लाइग कसरी site करने वन्यक कुरा सिखाव नशा अब तपायले कुल working directory मा काम गरी लखनो भाएगा सा बन्यक कुला पत्ता लगाउना का लागी और कू function चा get working directory को wt wt this is a function name it is followed by open close bracket कुण working directory मा काम गरी राहा है शू वहेरा कमार्ण दिन वहाए इसको लागे कुण है पनी इन्पोर्ट चारो चाय वेला एसलाइट पायले select गर्न भाय रर run गर्न भाय भाय भने कुण working directory मा तपाय हुदू शा त्यो working directory को नाम यहाँ दिन शा अब working directory setup गर्न भर्यों तपायले choice गरेको folder लाइचे आपनो working directory बनाऊना मन लाक्यों भने तेशको लागी औरको function शा set working directory को wd अब हमली working directory setup गर्दाइचा हुदू फोल्डर को path चे इसको लागी input हुदू चारो यह function शांबले के input लिन्चा बने लागी पत्ता लोगोना का लागी tab की धिस्टू भाय बने इसले उने possible input शारू को list दिन्चा set working directory ले linear को input direct रहो यह को input चे बाइले फेरी एक फोल्डर लाइने बनावना लागे working directory चा मैले sli बनावना लागे रहो यह भीत्र को tab की धिस्टू भाय बने फोल्डर भीत्र को फोल्डर ना रहो एक्सेस काणा सक्णों छा रा path लाइ clearly add गरना सक्णों छा मैले यह code लाइ control-intrl क्लिक करे रा run गरे अब मैले set करेको working directory setup भाय के भाय ला तेसको लाइके फेरी get working directory लाइ run गरो control-intrl अगिना documents माते हो अईले desktop चे working directory भाय यह सागे चे हमले working directory लाइ setup करणा सक्दसों रा कुण working directory में कायम गरी राखेकास त्यूपनी पत्ता लोग आवना सक्दसों आजक लागी इतिने होस्तत अन्यवाद क्यूस झादए